त्रिपाठी अढ़ाई का अड्डा देख रहे हैं आप। बीना विधायक Nirmala Sapre भोपाल में bjp कार्यालय पहुंची, जहां bjp संगठन की बैठक में वो शामिल हुई और इस बैठक में bjp के सभी नेता और विधायकों को बुलाया गया था। इस मौके पर Nirmala Sapre ने कहा कि मैं जनता की विधायक हूं और मुझे जनता ने चुना है। Nirmala Sapre ने कहा कि विधानसभा में अभी जवाब पेश करने के लिए मुझे बुलाया जाएगा, मैं विधानसभा में इसका जवाब दूंगी, जनता जो कहेगी मैं वही करूंगी। साथ ही Nirmala Sapre ने कहा कि सदस्यता अभियान के दौरान bjp की सदस्यता नहीं ली और कांग्रेस विधायक Nirmala Sapre लोकसभा चुनाव के दौरान bjp का समर्थन उन्होंने किया था। बता दें कि कुछ दिन पहले विधानसभा के नोटिस के जवाब में Nirmala Sapre ने bjp में शामिल होने से इनकार किया था, लेकिन bjp संगठन की बैठक में शामिल होना एक बार फिर कई सवाल खड़े करता है। और
जो मुझे सदन में जवाब मांगा है मैं उसका जवाब सदन में देने वाले दे दूंगी। तो आप बिल्कुल सदन में आप कंफर्म कर लीजिए कि मैं जवाब कब दूंगी। अच्छा, ये मेरा आप लोगों से है। देखो, चूंकि मैं एक सदन की सदस्य हूँ, आप सबसे बोल दी मैं एक सदन की सदस्य हूँ, मेरा राइट, मैं चूंकि अभी वर्तमान विधायक हूँ। अब सदन में चूंकि आप सभी ने मेरे लिए जवाब नहीं किया था, सदन में नेता प्रतिपक्ष मेरे सामने जवाब करते हैं, मैं उनका उत्तर उन्हीं के, उन्हीं के लिए दूंगी। तो बहुत जल्दी बस इंतजार कीजिए, बहुत अच्छी खबर आने वाली है आप लोगों के लिए।
देखिए, Nirmala Sapre जो विधायक हैं बीना की कांग्रेस पार्टी से, वो निरंतर भाजपा की रैलियों में शामिल हो रही हैं, खूब भाजपा के मंचों पर भाषण दे रही हैं और भाजपा के कार्यालय जा रही हैं, भाजपा की बैठकों में शामिल हो रही हैं। लेकिन जब बात आती इस्तीफे की तो कहती मैं तो भाजपा में हुई नहीं, मैं तो आज भी कांग्रेस में हुई। ये दोहरा चरित्र कहाँ से? निर्मला जी, आप स्पष्ट करें।
देखिए, Nirmala Sapre जी को स्वयं निर्णय लेना है, उन्हें क्या करना है, किस तरफ जाना है और किस पक्ष के साथ बैठना है। ये कांग्रेस पार्टी और Nirmala Sapre जी के बीच का द्वंद्व है। भारतीय जनता पार्टी का इससे कोई लेना देना नहीं है। हमारी सरकार तो सभी क्षेत्रों का विकास करती है, इसलिए बीना के लिए भी विकास योजनाएं दी गई हैं।
और इस पर बातचीत करेंगे, हमारे साथ कुछ खास मेहमान होंगे और इस वक्त हमारे साथ अभिनव बरौलिया जी जुड़ गए हैं, कांग्रेस प्रवक्ता। अभिनव जी, बहुत स्वागत है News18 पर आपका। Nirmala Sapre को लेकर कंफ्यूजन लगातार बनी हुई है, पार्टी कांग्रेस है, विधायक वो कांग्रेस से हैं, बैठक में वो bjp की जा रही हैं, सभी को कंफ्यूज किया हुआ है।
और राजनीति को भी जिस गंभीरता से लेना चाहिए वो भी वो नहीं ले रही हैं। लगातार साढ़े पाँच महीने हो चुके हैं, लगातार झूठ पे झूठ, झूठ पे झूठ, लिखने में भी झूठ बोल रही हैं, बयानों में भी झूठ बोल रही हैं, जनता को भी आ, मतलब मूर्ख बना रही हैं, बीना की जनता के साथ भी धोखा कर रही हैं। वहाँ से विधायक है, विधायक का जो तनख्वाह मिलती है वो भी ले रही हैं। अभी चुनाव हो सकते थे, आपको जाना था, भाजपा के संगठन में आप जा रही हैं, सब कुछ आप छोड़ के वहाँ ज्वाइन किया है, तो आपको इस्तीफा दे देना चाहिए था। बुधनी और विजयपुर में चुनाव हो रहे हैं, जो पैसा लगता है चुनाव कराने में वो आपका चुनाव भी हो जाता, जनता निर्णय करती। लेकिन यहाँ साफ-साफ जो दिख रहा है कि आप पूरे तरीके से गोल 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 बातें कर रही हैं, वो मीडिया भी समझ रहा है, जनता भी समझ रही है और सभी लोग समझ रहे हैं। तो ये पूरे तरीके से दिखाता है कि कहीं ना कहीं जो छोड़ के गई थी ये पार्टी को, वो कुछ बातें थी कि बीना को जिला बनवा लेंगी, भाजपा ने वो बनाया नहीं, इनकी सरकार ने बनाया नहीं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो बहुत सारी बातें हैं जिनको सोच के ये कर रही थी, अब डिसाइड नहीं कर पा रही हैं।
हम्म।
तो ये स्थिति भाजपा में गए कई नेताओं की। आज ही आप देखेंगे सुरेश पचौरी जी का जब लिस्ट में नाम नहीं आया था तो हमने भी इस पर ट्वीट किया कि वो भी इतने गंभीर नेता थे लेकिन वहां जाके आगंभीर हो गए। तो ये कई बातें हैं जो भाजपा में जो कांग्रेस के लोग गए हैं वो क्या सोचकर गए थे और आज वहां पे ना इधर के रहे ना उधर के रहे, ये स्थिति उत्पन्न हो गई।
हम्म।
आपका टाइटल भी इससे मैच कर रहा है। तो एक परिपक्व राजनीतिक की तरह और जनता के अगर आप नुमाइंदे हैं तो जनता का सोचें, जनता के टैक्स की बर्बादी ना करें, जनता क्या चाहती है वो सोचें।
हम्म।
अगर आप ये सब ना सोच के सिर्फ अपने हित का सोचेंगे और वही Nirmala Sapre कर रही हैं, साढ़े पांच महीने से लगातार झूठ पे झूठ झूठ पे झूठ बोल रही हैं, उससे bjp भी किनारा कर रही है।
जी। जी। ठीक है।
अभी आपने उनके प्रवक्ता को भी सुना, वो साफ साफ कह रहे हैं कि उनका और कांग्रेस का द्वंद्व है। हम कह रहे हैं कि विधानसभा अध्यक्ष को इस पे संज्ञान लेना चाहिए, चुनाव आयोग को लेना चाहिए, लेकिन ठीक है ये निर्णय जल्दी होगा, सच सच जीतेगा।
जी। अभिनव जी, आप आपकी बातें या और कांग्रेस के प्रवक्ताओं की अगर बातों पर गौर करें तो इससे साफ जाहिर है कि कांग्रेस के नेता, कांग्रेस पार्टी इस तरह के निर्णय से खुश नहीं है। तो क्या कांग्रेस पार्टी ने किनारा कर लिया? ये निर्णय लेने में भी हो सकता है कुछ समय लगे। मैं आपके पास फिर लौटूंगा। नेहा बग्गा जी भी हमारे साथ जुड़ गए हैं, भारतीय जनता पार्टी का पक्ष रखेंगे। नेहा जी, बहुत स्वागत है News18 पर आपका। Nirmala Sapre को लेकर कंफ्यूजन है। अजय जी ने बयान दिया कि ये कांग्रेस और निर्मला जी के बीच का मामला है, लेकिन वो बैठक तो bjp की में आ रही है, तो bjp का भी तो कोई स्टैंड इस पर होना चाहिए।
देखिए, कांग्रेस डूबता हुआ जहाज है और इसीलिए साढ़े पांच सौ से अधिक कांग्रेस के पदाधिकारी देश भर के अंदर कांग्रेस पार्टी को छोड़कर जा चुके हैं।
हम्म।
ये स्पष्ट दिखा रहा है कि कांग्रेस पार्टी के पास नेता नहीं है, नीति नहीं है और भारतीय जनता पार्टी जिस तरीके से लगातार राष्ट्र निर्माण के लिए, मध्य प्रदेश को गति देने के लिए, मध्य प्रदेश के विकास के लिए काम कर रही है, अनेकों जनप्रतिनिधियों ने न केवल मध्य प्रदेश में बल्कि देश भर में ये निर्णय लिया है।
हम्म। हम्म।
और आज तो निर्मला जी आपको भारतीय जनता पार्टी के कार्यालय में भी दिखी हैं, तो मुझे लगता है कि अगर कांग्रेस को वाकई में इतनी आपत्ति है तो उन्हें निर्णय लेकर बाहर करना चाहिए, या जो भी फैसला कांग्रेस पार्टी के अंदर सीईसी करती है, कांग्रेस के नेतृत्व करते हैं, उनको लेना चाहिए, क्योंकि निर्मला जी का तो मुझे लगता है रुख स्पष्ट दिखाई दे रहा है।
अभिनव जी, निर्मला जी का यह कहना है कि जनता तय करेगी कि वो कहां रहेंगी और जनता का जो निर्णय होगा वो स्वीकार करेंगी। अब जनता ऐसे में क्या जनमत संग्रह करवाया जाएगा?
तो मैं यही तो आपसे शुरुआत में कह रहा था कि जनता को निर्णय करना है तो साढ़े पाँच महीने से आप झूठ क्यों बोल रही हैं? लगातार आपको इस्तीफा दे देना चाहिए, आपको चुनाव में जाना चाहिए, जनता तभी तो निर्णय लेगी। जनता आपको सबक सिखाने के लिए बैठी है कि कौन टिकाऊ है कौन बिकाऊ है, ये सारी बातें सामने आ जाएंगी।
हम्म
अगर आप अच्छे से जनता का बात कर रही हैं तो जनता आपको जवाब आपके समर्थन में रहेगी, लेकिन आप जनता के टैक्स की बर्बादी तो ना करें।
हम्म
उनकी तनख्वाह भी आप पाँच महीने से ले रहे हैं। आप चाहते हैं कि मैं bjp में रहूं तो आप रहो, आपका आपको bjp वाले खुद तारीफ कर रहे हैं आपकी कि आपको रखना चाहते हैं। तो ये पूरे तरीके से एक जो गोल गोल बातें घुमाकर बीना की जनता को परेशान किया जा रहा है और मीडिया भी उस पर जिस तरीके से सवाल कर रहा है उसमें भी आप गोल गोल घुमा रहे हैं।
हम्म हम्म
तो ये मैं इतना कहना चाहूंगा कि थोड़ा गंभीर राजनीतिक की तरह हम आज इस चर्चा में, और ये चर्चा इतनी गंभीर होनी चाहिए कि Nirmala Sapre जी को अब आईना भी देखना चाहिए, आईना देखकर सोचना चाहिए कि क्या करूं मैं।
हम्म
मतलब स्पष्ट करो आप कि चुनाव में जाना है।
हम्म नहीं अभिनव जी, एक एक बात तो एक बात तो यहां स्पष्ट है कि कांग्रेस पार्टी के जो नियम हैं, जो उनकी नीति है, जो अनुशासन होना चाहिए, ये अनुशासनहीनता का भी मामला हो सकता है। आप इसके तहत कार्रवाई कर लीजिए। नेहा जी भी कह रही हैं कि ठीक है, अगर आपको ऐसा लग रहा है तो आप ही निकाल दीजिए पार्टी से।
ये, ये देखिए, विधायक थी वो, पार्टी ज्वाइन करा उनने वहां जाकर, ये उनका व्यक्तिगत निर्णय था।
हम्म
अब ये जो विधानसभा में गया, हमने लेटर भी दिया वहां पर, सारी चीजें हुई, लेकिन अभी तक उस पर मैं आपसे वही तो बोल रहा हूं, साढ़े पांच महीने से चल क्या रहा है।
हम्म हम्म
कार्रवाई जो है एक नियम अनुसार होती है। हम क्या कर सकते हैं, हम एक पार्टी है, हमारी पार्टी के सिंबल पे वो चुनाव जीती हैं, जनता ने उनको आशीर्वाद दिया कांग्रेस पार्टी के चुनाव चिन्ह पर।
हम्म हम्म
तो आज जो स्थिति उत्पन्न हो रही है उसकी क्लैरिटी होनी चाहिए, जिसकी क्लैरिटी Nirmala Sapre नहीं दे रही हैं कि वो ये बोल रही हैं कि मैंने जब वो छोड़ा था उन्होंने बोला कि मैं जिल, बीना को जिला बनाऊंगी, उनकी जो बात है नहीं मानी गई, ठीक है नहीं मानी गई, आगे आपकी जो बात है आपको भाजपा के संगठन की मीटिंग में गई जहां पर सब गमछा पहन के बैठे थे, आप गमछा पहन के क्यों नहीं बैठी?
हम्म हम्म हम्म
आप मीटिंग में जा रही हो तो संगठन, भाजपा का संगठन कैसे उनको आने दे रहा है? क्या संगठन ऐसे ही किसी को भी आने देता है कि एक जो विधायक अभी कांग्रेस की हैं जिनका अभी कुछ भी अता पता नहीं है कि वो इधर हैं कि उधर हैं, तो ऐसी बातें करके वो क्या साबित करना चाहती हैं?
नहीं, bjp के नेता तो ये कहते ही हैं bjp के दरवाजे तो सबके लिए खुले हैं, जो आना चाहे वो आ जाए।
ये आपको भी जानना बहुत।
नेहा जी इस पर मुझे लगता है ज्यादा स्पष्ट तरीके से बात रख पाएंगी।
देखिए, अभिनव जी ये नहीं बता पा रहे कि Nirmala Sapre जी उनकी पार्टी की हैं या नहीं है।
हम्म
अगर हैं तो आ, रोकना चाहिए, और अगर नहीं है तो फिर अनुशासन की जो भी डिसिप्लिनरी इनकी कमेटी है उसको इस पर एक्शन लेना चाहिए था।
अभिनव जी आ रहे हैं, सुनिए सुनिए आ रहे हैं। हम्म
कांग्रेस की अनुशासन समिति जो है, जो उसको डिसिप्लिनरी कमेटी को इस पर एक्शन लेना चाहिए था।
हम्म
अब कांग्रेस अगर अपने नेताओं को नहीं संभल पा रही, अगर कांग्रेस के नेता कांग्रेस पार्टी से संतुष्ट नहीं है, अगर कांग्रेस के नेता उनको आंखें दिखा रहे हैं, उनको छोड़कर जा रहे हैं, तो इसमें मुझे नहीं लगता कि भारतीय जनता पार्टी का कोई टेक होना चाहिए।
हम्म हम्म तो आ, आप नेहा जी, वो आपकी संगठन की बैठक में आकर बैठती हैं।
निर्मला जी भारतीय जनता पार्टी के प्लेटफॉर्म पर,
अभिनव जी का भी ये सवाल है और मेरा भी यही सवाल है कि जब आपकी पार्टी की बैठक में कोई नेता, चुना हुआ विधायक किसी और पार्टी के झंडे तले जीत कर आया है, तो क्या आप उसे अलाउ करेंगे ऐसे बैठक में?
देखिए ये तो कांग्रेस के विचार का प्रश्न है ना कि अगर उसका नेता आप कह रहे हैं तो उसका नेता क्यों आ रहा है भारतीय जनता पार्टी के कार्यालय में?
हम्म नहीं, आप लोगों ने भी तो कोई क्राइटेरिया रखा होगा ना कि कौन बैठक में अपेक्षित है और कौन उपेक्षित।
कांग्रेस पार्टी के अगर वो एमएलए नहीं, कांग्रेस, आप आशीष जी बहुत थोड़े थोड़े समय में आपने देखा है कि कांग्रेस अलग-अलग प्रकार की चिट्ठियां निकालकर बताती है कि भाई हमने ये एक्शन लिया, इन पर क्यों नहीं लिया?
जी। हम्म
या तो ये स्पष्ट करें कि कांग्रेस पार्टी की ये नेता है या नहीं है, और नहीं है तो एक्शन ले, हैं तो भी एक्शन ले, दोनों उसमें ही मुझे लगता है कि डिसिप्लिनरी कमेटी को, अनुशासन समिति को कुछ करना चाहिए था।
हम्म
पर एक नहीं अनेकों ऐसे हैं। आप लगातार देखिए लक्ष्मण सिंह जी इनको आईना दिखाते रहते हैं, जो सिरपुटावल की स्थिति नेता प्र, नेता प्रतिपक्ष और पीसीसी अध्यक्ष के बीच में वो किससे छिपी हुई है।
हम्म
और अनेकों अवसर पर भारतीय जनता पार्टी के सुख दुख और कार्यक्रमों में कांग्रेस पार्टी के नेता भाजपा कार्यालय आते रहे हैं, ये आपको ध्यान में होना चाहिए।
हम्म
अब ये भी आई हैं, इनका स्वागत है। कांग्रेस पार्टी को तय करना है, मुझे लगता है भारतीय जनता पार्टी का ये विषय ही नहीं है।
जी अभिनव जी, बहुत क्लियर स्टैंड लेना होगा और bjp की तो पोटेंशियल नेता वो दिखाई दे रहे हैं कि आने वाले समय में, लेकिन नेहा जी और bjp और शायद Nirmala Sapre भी ये चाहते हैं कि कांग्रेस ही अब इतिश्री कर ले तो फिर पूरे विधिवत तरीके से सदस्यता हो जाए आगे।
ये Nirmala Sapre जी खुद बोल रही हैं कि मैं जनता मुझे आ, तो आए, वो इस्तीफा दें, जनता के बीच में जाएं, पब्लिक के बीच में जाएं, जो जो उनने बातें बोली हैं कि मैंने कांग्रेस इस कारण छोड़ी है वो बातें रखें।
हम्म
चुनाव सामने, आप क्यों बर्बाद कर रहे हैं टैक्स का पैसा जनता का?
हम्म
ये Nirmala Sapre जी के लिए है। मैं यही कहना चाहता हूं, आप संगठन की bjp में जा रहे हैं, वो भी आपको बुला रहे हैं, स्वागत कर रहे हैं आपका, तो आपको चले जाना चाहिए वहां पर।
हम्म हम्म
क्यों इधर उधर की बात कर रहे हैं? ये जनता डिसाइड करेगी कि कौन टिकाऊ है, कौन बिकाऊ है, कोई कैसे गया, आपकी क्या परिस्थितियां रही थी। ये बीना की एक एक जनता जानती है कि आपने क्यों पार्टी छोड़ी है, किस कारण से छोड़ी है, क्या उसके पीछे वजहें रही हैं, कितने, कितनी सारी बातें चर्चाओं के चौक चौराहों पे होती हैं।
हम्म
तो ये बातों का निर्णय Nirmala Sapre को लेके और
हम्म नहीं नहीं अभिनव जी देखिए, सुनिए ना, सुनिए, जनता के टैक्स के पैसे वायनाड में भी लग रहे हैं, जहां से राहुल गांधी ने अभी सीट छोड़ी है और दीदी चुनाव लड़ रही है वहां से प्रियंका दीदी। लेकिन ये बात कि जनता के टैक्स का वो तो जी लगना ही है, वो तो विधि का विधान यहां पर बना हुआ है, संविधान ये कहता है कि जनता के टैक्स के पैसे से ही चुनाव लड़ा जाएगा। लेकिन अभिनव जी, पार्टी भी तो अनुशासनहीनता की कार्रवाई कर सकती है।
मेरा, मेरे मेरे कहने का अर्थ आप शायद समझ नहीं पाए होंगे।
एक बार फिर से समझा दीजिए।
दो उपचुनाव हो रहे हैं, माली देखिए माली हालत क्या है इस देश की, प्रदेश की, सबको पता है।
जी जी हाँ।
हंसने, मजाक उड़ाने से और हंसने से तो कुछ हासिल नहीं होगा सर।
जी।
आज हम किस दुर्गति के साथ हमारे प्रदेश की स्थिति है, कर्जे पे कर्जा लिए जा रहे हैं, कैसे चुनाव हो रहे हैं, दो चुनाव हो रहे हैं बीना और विजयपुर के, क्या ओ, विजयपुर और बुधनी के, तो क्या बीना का चुनाव नहीं हो सकता था?
हम्म जी। हम्म
मेरा इतना सा कहने का तात्पर्य था, आपने उसको हंसी में उड़ा दिया कि अरे, और नेहा जी को भी थोड़ा सा लग रहा होगा, लेकिन मैं हाथ जोड़ के बोल रहा हूं, स्थिति बहुत खराब है, लोग तनख्वाह भी लिए जा रही हैं, वो क्या उद्धार कर रही हैं ये भी उनको पता नहीं है कि बीना की जनता के को उनके इस विधायक के पद पर रहने से क्या फायदा हो रहा है।
हम्म हम्म जी
तो मेरा विनय विनम्र निवेदन है, मैं इस बहस में पढ़ना नहीं चाहता, लेकिन मैं फिर भी आपको सब बता रहा हूं अच्छे से।
जी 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 बिल्कुल
आप मुझे कितना भी क्रॉस करेंगे, लेकिन मेरा निवेदन है कि आप थोड़ा सा बड़ा दिल करके जानने की कोशिश करें कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार है, उनके लोकसभा विधानसभा में स्पीकर हैं, उनके हाथ में सब कुछ है, तो कैसे मतलब सारी चीजें नहीं हो रही हैं।
ठीक है, समय की भी कमी है नेहा जी से अब इस पर आखिरी कंक्लूजन वाला आंसर ले लेते हैं अभिनव जी। और ये कुछ विषय ऐसे हो जाते हैं कि उस पर सहसा हंसी आ ही जाती है, चाहे वो विषय हंसी के हो या ना हो, चूंकि परिस्थितियां कुछ ऐसी बनती कई बार दिखती हैं। नेहा जी, आप अभिनव जी की बात को आगे बढ़ाते हुए इस पर जवाब दीजिएगा कि आप लोग क्यों नहीं स्टैंड ले रहे हैं, क्यों आप लोग वेट कर रहे हैं, और अभिनव जी बेचारे परेशान हैं इतनी देर से कि पांच महीने हो गए, जनता के टैक्स का पैसा बार बार खराब हो रहा है, तो बीना में भी चुनाव करवा लेते हैं।
है तो वो केवल कांग्रेस पार्टी की है, कांग्रेस पार्टी के कार्यकर्ताओं की है, कांग्रेस पार्टी के नेताओं की है। और आपने बिल्कुल सही प्रश्न पूछा, ये मैं पूछने ही वाली थी कि वायनाड में जहां पर भैया छोड़कर चले गए राहुल भैया, अब प्रियंका दीदी आ गई हैं, क्या कार्यकर्ता वहां नहीं बचे थे?
हम्म।
क्यों जनता के टैक्स का पैसा दोबारा से वायनाड में खराब किया जा रहा है?
हम्म।
और मध्य प्रदेश में, जहां तक मध्य प्रदेश की बात है, एक नहीं अनेकों कांग्रेस पार्टी के पदाधिकारी त्रस्त हैं और बुरे हाल में हैं।
हम्म
इसीलिए आप देखिए कि विधानसभा का चुनाव कांग्रेस पार्टी का कार्यकर्ता निराश हो जाता है, घर से नहीं निकलता, कांग्रेस यहाँ पर सरकार नहीं बना पाती।
हम्म
मध्य प्रदेश में बहुत झूठ फैलाया, बिक गए, लुट गए, मध्य प्रदेश की गत खराब हो गई है।
नेहा जी, समय की कमी है, एक एक लाइन में जवाब दीजिएगा, क्या Nirmala Sapre BJP ज्वाइन करने वाली हैं?
पर आप देखिए, देखिए ये निर्मला जी जाने और कांग्रेस जाने।
चलिए ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया नेहा जी आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए।
कांग्रेस अभी भी क्लेम कर रही है कि
अभिनव जी बहुत बहुत शुक्रिया समय निकालकर हमसे बातचीत करने के लिए।